नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे sliding mesh type gear box के बारे में। स्लाइडिंग मैश, जैसा कि नेम इंडिकेट कर रहा है, जिसमें स्लाइडिंग मूवमेंट से, रेसिप्रोकेटिंग मूवमेंट से कोई गियर किसी दूसरे गियर के साथ में मैश होता है, उसकी सहायता से हमारा जो इंजन है उसकी पावर लेके और व्हीकल को रन करता है, तो उसको बोलते हैं sliding mesh type gear box. Sliding mesh type जो gear box है वो ओल्ड टाइम में चलते थे। इनमें जो बेसिक प्रॉब्लम आती थी वो यही आती थी कि जब गियर स्लाइड करते थे तो उस समय वो दो गियर्स आपस में उलझने का खतरा रहता था, वो आपस में उन दो गियर्स का फंसने का खतरा रहता था। इस वजह से इनको हटा के फिर और एडवांसमेंट की गई और गियर्स लाए गए। अब जो हम बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं sliding mesh gear box की कौन से कंपोनेंट्स होते हैं और किस तरह से वर्क करते हैं। सबसे पहला जो कंपोनेंट है वो होता है क्लच शाफ्ट। क्लच शाफ्ट से क्या मीनिंग है? जो इंजन से पावर लेता है। जैसे हम लोग क्लच का पेडल प्रेस करते हैं, क्लच का पेडल प्रेस करने के बाद वो पावर रिमूव हो जाती है, डिसएंगेज हो जाती है। जैसे ही क्लच पेडल का प्रेस जो है वो ड्राइवर छोड़ता है, रिलीज करता है, तो उसके बाद वो पावर यानी वो फ्लाई व्हील जो अटैच होके और फिर हमारी कंटिन्यूअसली इंजन से पावर आ जाती है। क्लच गियर क्या काम आता है? जो क्लच शाफ्ट से रन करता है, क्लच शाफ्ट जो इंजन की पावर से रन होके घूमता है तो वो क्लच गियर को भी रोटेट करता है। जो क्लच गियर है वो नीचे वाले जो मेन गियर्स हैं, वो मेन गियर्स जो ले शाफ्ट पे रहते हैं, ले शाफ्ट पे ये मेन गियर्स हमारे जो कि फिक्स्ड गियर्स होते हैं। तो ये जो क्लच गियर है ये इनको पावर देता है, तो सिंगल को पावर देता है तो उसकी सहायता से ये सारे रन करते हैं। ये रिजिड टाइप फिक्स्ड गियर्स रहते हैं जो एक जगह पे रोटेट करते हैं, रेसिप्रोकेट नहीं करते और ले शाफ्ट पे माउंट रहते हैं। इसके बाद जो ले शाफ्ट है उस पे जो गियर रहते हैं वो पावर देते हैं मेन शाफ्ट पे लगे हुए गियर्स को। अब जो मेन शाफ्ट है उस पे गियर्स लगे हुए हैं दो, इन गियर्स को ये पावर देता है। जो मेन शाफ्ट होता है वो मेन शाफ्ट पावर को आगे जो व्हीकल को ट्रांसफर करके और व्हीकल को रन करता है। तो जो मेन शाफ्ट है उस मेन शाफ्ट पे स्प्लाइंस कटे रहते हैं।
जो स्प्लाइंस है वो किस तरह के रहते हैं, जैसे हम बात करें कि रिमर टूल होता है तो रिमर टूल की तरह, या दूसरे हम बात करें धान और गेहूं निकालने के लिए जो मशीन होती है, ट्रैक्टर को और उस मशीन को जोड़ते हैं तो उस पे जो कट लगे रहते हैं तो उस तरह के इस पे स्प्लाइंस कटे रहते हैं। तो जो स्प्लाइंस हैं ये किसमें मदद करते हैं, इन गियर्स को रेसिप्रोकेट करने में मदद करते हैं। ये जो दोनों गियर्स हैं ये इस पे रेसिप्रोकेट होते हैं, तो इनको कंटिन्यूअसली रेसिप्रोकेट होने में मदद करते हैं ये, इसीलिए इनको बोला जाता है sliding mesh type gear box. इससे मीनिंग कि ये जो गियर्स हैं जो मेन शाफ्ट पे लगे हुए हैं, ये गियर्स इस पे रेसिप्रोकेट करते हैं। अब बात करते हैं एक मेन टाइप जो गियर है, मेन गियर है आइडल गियर। आइडल गियर से क्या मीनिंग है, जो व्हीकल को रिवर्स करने में मदद करता है। तो ये आइडल गियर लगा रहता है जो कि ले शाफ्ट पे जो गियर है उसके साथ में ये कनेक्ट रहता है। अब बात करते हैं इसकी वर्किंग की। वर्किंग किस तरह से होती है? सबसे पहला जब गियर लगाते हैं, जब ड्राइवर जो है सबसे फर्स्ट गियर लगाता है तो क्या करता है, जो क्लच होगी क्लच पेडल को प्रेस करेगा, प्रेस करके पहला गियर लगाएगा, पहले गियर की एंगेजमेंट करेगा। पहला गियर एंगेज कर दिया, एंगेज करने के बाद वो उसको छोड़ देगा, क्लच पेडल को रिलीज कर देगा, तो पावर आगे एंगेज हो गई। जब पावर आगे एंगेज हुई तो किस पे आई, इस क्लच शाफ्ट जो है वो रोटेट होता है, तो ये जो क्लच गियर होगा वो भी रोटेट होगा। जब क्लच गियर रोटेट होगा तो इसकी सहायता से क्या होगा, जो नीचे वाला जो गियर है, जो बड़ा गियर दिख रहा है ले शाफ्ट पे, ये ले शाफ्ट पे बड़ा गियर रोटेट होगा। इसके बाद ये सभी गियर्स रोटेट होंगे। इस समय क्या हुआ था कि जो मेन शाफ्ट पे जो गियर था, जो कि यहाँ से अपनी जगह से साइड में था, यानी कि ये जो पहली कंडीशन जब गियर हमने अंगेज ही नहीं किया था उस समय ये साइड में था, इस साइड में जैसे यहाँ पे लगा हुआ था, तो यहाँ से ये शिफ्ट होके किस पे आ गया, इस छोटे वाले गियर पे। तो ये बड़ा गियर हो गया, तो ये छोटा गियर। तो इससे मीनिंग क्या हुआ कि यहाँ पे स्पीड तो कम है लेकिन जो टॉर्क है वो यहाँ पे मैक्सिमम अटेनमेंट है, मैक्सिमम वैल्यू है टॉर्क की। तो इसलिए इंजन जो है उसकी सहायता से जो व्हीकल रन कर रहा है, इन गियर बॉक्सेस की सहायता से जो रन कर रहा है, तो वो हमारा व्हीकल स्लो रन करेगा। इस तरह से पावर हमारी ट्रांसफर होगी, इस तरह आएगी वहाँ से इंजन से और क्लच शाफ्ट से रोटेट होते हुए ये यहाँ पे पूरी आगे तक पावर जाएगी, जिसकी सहायता से व्हीकल क्या है रन करेगा, यानी पावर का ट्रांसफर होगा। अब दूसरी बार ड्राइवर क्या करेगा, उस क्लच पेडल को प्रेस करेगा, सेकंड गियर एंगेज करेगा। अब सेकंड गियर से मीनिंग ये वाला जो गियर था ये वाला गियर शिफ्ट होके आएगा और किस पे आएगा, इस वाले गियर पे आ जाएगा, नीचे वाले ले शाफ्ट पे इस गियर के साथ में ये इनकी मैचिंग हो जाएगी। तो जब मैचिंग हुई तो अब इनका जो साइज है गियर्स का आपस में वो लगभग थोड़ा सेम सा है। तो जब सेम सा साइज है तो उस कंडीशन में क्या होगा, टॉर्क कुछ कम होगा, लेकिन स्पीड अभी भी बहुत ज्यादा अटेन इसने नहीं की है। इसके बाद क्या होगा, ये इस तरह की कंडीशन हो जाएगी सेकंड गियर में, इस पे मैच हो जाएंगे और बहुत ज्यादा मैंने बताया यहाँ पे जो है वैल्यू नहीं है। जो पावर का ट्रांसफर होगा वो किस तरह से होगा, यहां से पावर आएगी और अब ये एंगेज हो गए तो इस तरह से पावर ट्रांसफर हो जाएगी। इसके बाद टॉप गियर, टॉप गियर की बात चलते हैं हम लोग। ये होता है टॉप गियर। टॉप गियर की कंडीशन में क्या होगा, जो हमारा ये गियर था यहाँ पे जो लगा हुआ था वो गियर सीधा किसके साथ में अटैच हो जाएगा, जो क्लच गियर है। क्लच गियर के साथ में जब अटैच हो जाएगा तो इसको सीधी पावर मिलेगी, डायरेक्ट पावर मिल जाएगी, वो पावर घूम के नहीं जाएगी। तो जब डायरेक्ट पावर मिलेगी तो व्हीकल जो है वो तेज स्पीड पे रन करेगा और टॉर्क क्या हो जाएगा, बिल्कुल कम हो जाएगा, बिल्कुल मिनिमम हो जाएगा। थर्ड गियर की यही कंडीशन होगी कि मैक्सिमम तो स्पीड अटेनमेंट करेगा और मिनिमम टॉर्क रहेगा फाइनल ड्राइव तक। इसीलिए इसको हाई स्पीड गियर बोला जाता है या फिर टॉप गियर बोला जाता है। ये वैल्यू जो है कैसे, मतलब इसकी फास्ट हुई, ये जो अपनी हाई स्पीड ऑब्टेन करता है कि जब स्मॉलेस्ट जो इसका गियर था यानी इससे जो स्मॉल था वो किसके साथ में मैच हो रहा है, डायरेक्टली इसके साथ में मैच हो रहा है। इस मेन शाफ्ट का जो स्मॉल गियर था वो इसके साथ में मैच हो रहा है। तो इस तरह से टॉप गियर की कंडीशन रहेगी। अब बात करते हैं हम लोग रिवर्स गियर किस तरह से होता है, रिवर्स गियर किस तरह से काम करता है। रिवर्स गियर की कंडीशन में क्या होगा, वही उसी तरह से पावर आएगी। अब क्या होगा, जो ये वाला गियर था ये वाला गियर शिफ्ट हो जाएगा, जैसे ही क्लच का पेडल प्रेस होगा, ड्राइवर क्लच का पेडल प्रेस करेगा और क्लच का पेडल प्रेस करने के बाद और रिवर्स गियर कर देगा, रिवर्स में लगा देगा उसको। जब रिवर्स में लगाएगा तो उसमें क्या होगा कि जो शाफ्ट था, ये जो मेन शाफ्ट था, इस मेन शाफ्ट पे जो गियर लगा हुआ है वो गियर शिफ्ट हो जाएगा और शिफ्ट होके कहां पे चला जाएगा, इस आइडल गियर पे। अब यहाँ पे समझने की बात है, पहले वाले फिगर में भी, जो पहले फिगर बता रहा था मैं, उस फिगर में फर्स्ट गियर की बात करें और यहाँ पे हम रिवर्स की बात करें, बाकी जितनी भी कंडीशंस थी, फर्स्ट गियर हो, सेकंड गियर हो या टॉप गियर हो, ये वाले जो नीचे वाले ले शाफ्ट पे जो गियर्स होते हैं, ये हमेशा सेम जो डायरेक्शन है उसमें रन करते हैं। जैसे मान लीजिए क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रन कर रहे हैं तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रन करेंगे, जबकि ऊपर वाले जो गियर्स हैं ये उसके रिवर्स डायरेक्शन में मूव करते हैं, फर्स्ट गियर में, सेकंड में और टॉप गियर में। इट मींस ये एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहे हैं तो ये क्लॉकवाइज। अगर ये यहाँ पे पावर लेके क्लॉकवाइज मूव कर रहे थे तो इनकी सहायता से ये एंटी क्लॉक घूमते हैं। लेकिन इसमें कंडीशन में क्या होगा कि हमारे पास जो आइडल गियर है ये क्या मदद करेगा, किसमें मदद करेगा कि इस गियर को उसी सेम डायरेक्शन में मदद करेगा। जैसे ये क्लॉकवाइज घूम रहा है तो इसको भी क्लॉकवाइज घूमने में मदद करेगा। तो इसको कहते हैं रिवर्स गियर। जब दोनों गियर्स की, मेन शाफ्ट का गियर और जो हमारा नीचे ले शाफ्ट का गियर है, ये दोनों आपस में सेम डायरेक्शन में हो जाएं तो हमारा जो व्हीकल है वो रिवर्स डायरेक्शन में मूव करेगा, रिवर्स डायरेक्शन में चलेगा। तो इस तरह से स्लाइडिंग मैश जो gear box है उसमें हम लोग फर्स्ट गियर किस तरह लगाते हैं, सेकंड गियर और टॉप गियर की कंडीशन क्या होती है वो इसमें हमने समझा, और जो रिवर्स गियर है उसकी कंडीशन किस तरह की होती है, किस तरह से शाफ्ट जो हमारा है वो स्लाइड करता है और स्लाइड करके उस आइडल गियर पे चला जाता है, जिसकी सहायता से व्हीकल को हम रिवर्स डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों sliding mesh type gear box. Thank you दोस्तों।